हाई गाई इस आलिया भाट यूर वचिंग स्पोस इंडिया कीप वाचिंग उत्तर परदेश के लखनों में राज्ट्रिय मजदूर कॉंग्रेस और शूगर मिल्स वरकर्स फेडरेशन की कारिकारिनी बैठक का आयोजन किया गया इस बैठक में मुख्या अतिती के रूप में कॉंग्रेस परदेश अध्यक्ष राज बब्बर पहुंचे साथ ही अध्यक्ष राश्य मजदूर कॉंग्रेस अशोक सिंग समिछ सैकलों की संख्या में कारिकर्ता उन्हें भाग लिया इस बैठक में केंद्र सरकार की श्रमिक विरोधी, किसान विरोधी और उद्योग विरोधी नीतियों की निंदा की गई है साथ ही श्रम कानूनों का सक्ती से पालन कराने की मांग रखी गई है और मजदूरों की नियूनुतम मजदूरी 25 हजार रुपे प्रतिमाह करने का प्रस्ताव रखा गया उन्निस प्रांतों में चीनी उद्योग होने के बावजूद अभी तक सरकार द्वारा कोई राश्ट्रे चीनी नीती नहीं बनाई गई और केंद्र और राचे सरकार के रिक्त पदों पर और समविदा कर्मियों को समयोजित किया गया देश के अंदर मजदूर किसान नौजवान तरही तरही कर रहा है परिशान है जिस तरह से आज की मौजूदा सरकार ने हर उस मेहनत करने वाले का हक चीनने का काम किया है उस गरीब के बच्चों की उम्मीदों को गलागोटने का काम किया है आज हर जगा तमाम वो संग्ठन मजदूरों के संग्ठन एक जुठ हो रहे हैं